Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर फाइव, जहां पर हम पढ़ेंगे कुछ गोल्स के बारे में। गोल मतलब जिंदगी का मकसद क्या है, हमारी नहीं इनकी, ठीक है ना। ये जो संस्थाएं हैं इन्होंने जो आ, कुछ गोल सेट किए हैं, सारे के सारे गोल्स हमारे फार्मेसी से रिलेटेड हैं। तो आओ समझते हैं ये गोल्स क्या हैं और किस उद्देश्य से बने हुए हैं। तो गोल की बात करें अगर हम लोग, तो यहाँ पे आज हम लोग गोल्स पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आता है हमारे पास millennium development goals, ठीक है ना। millennium development goals क्या है ये? The millennium summit, एक समिट मतलब एक मीटिंग हुई, एक वार्तालाप हुई, ठीक है। Was a meeting among many world leaders, ठीक है ना। दुनिया भर के देशों से कुछ आ, उनके कंट्री को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ लोग आए थे, जिनके बीच में ये मीटिंग होती है। लास्टिंग थ्री डेज, तीन दिन तक चलती है मीटिंग ये, from six to eight September two thousand sorry two thousand, ठीक है। मतलब तीन दिन तक मीटिंग चलती है लगातार, छह सात आठ सितंबर दो हज़ार में चली है। Held at the United Nation, कहां हुई थी ये? यूनाइटेड नेशंस हेडक्वार्टर जो कि न्यूयॉर्क में है, वहां पर ये मीटिंग चलती रही, ठीक है। अब हुआ क्या, at the meeting world leaders ratified the United Nation Millennium Declaration. Ratified मतलब एक तरह से उन्होंने क्या किया, एक यूनाइटेड नेशन मिलेनियम डिक्लेरेशन को क्या किया, सबने सर्वसहमति से उसके ऊपर साइन किया। अब ये है क्या चीज जानेंगे। The millennium development goal M D G are eight goals, ये पूरे क्या थे, आठ गोल थे, है ना, विद मेजरेबल टारगेट, और उनके को टारगेट भी सेट किए गए कि कब तक उन्हें पूरा करना है, एंड क्लियर डेडलाइन, उनकी डेडलाइन थी कि हाँ इनको कर लेना है और इस तारीख तक खत्म करना है। For improving the lives of the world's poorest people. तो देखो बच्चों, यहां से साफ एक बात झलकती है कि जो यूनाइटेड नेशन मिलेनियम के जो गोल थे, डिक्लेरेशन थे, उसका उद्देश्य किसके लिए था? तो इसके पूरी दुनिया में जो गरीब लोग हैं, यानी कि जो बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं वो कहीं ना कहीं गरीब लोगों के बारे में सोचती है और उनके लिए काम कर रही है। बस फर्क ये हो जाता है, बीच में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मन से काम नहीं करते हैं, तो वो सारी सुविधाएं उन गरीब लोगों तक, बेचारों तक नहीं पहुंच पाती हैं। तो किसके लिए गोल थे ये? Lives of the world's poorest people, दुनिया में जो सबसे गरीब लोग हैं किसी भी कंट्री में, सबके लिए ये आठ गोल एक्चुअली उनके लिए बनाए गए थे, उनकी जिंदगी में उद्धार करने के लिए बनाए गए थे। टू मीट this goals, इस गोल को पूरा करने के लिए, मीट करने के लिए, एंड इरेडिकेट पॉवर्टी, इरेडिकेट मतलब और पॉवर्टी मतलब गरीबी, इरेडिकेट खत्म करना, गरीबी को खत्म करने करने के लिए लीडर्स ऑफ एक सौ नवासी कंट्रीज, एक सौ नवासी कंट्रीज से उनको कंट्री को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ कुछ लोग आए थे, जिनको लीडर कहा गया। साइन हिस्टोरिक मिलेनियम डिक्लेरेशन उन्होंने साइन किया at the United Nation Millennium Summit, है ना। समिट मतलब वही जो अपनी मीटिंग हुई, तो उन्होंने साइन किया कब? दो हज़ार में।
International development goals agreed by, किसके द्वारा एग्री किया गया, सहमति की गई? डेवलपमेंट मिनिस्टर, हर एक कंट्री के जो डेवलपमेंट कंट्री के डेवलपमेंट मिनिस्टर्स होते हैं, in the shaping the twenty first century strategy. तो रणनीति का नाम क्या रखा गया? Shaping the twenty first century strategy, ठीक है ना। हम इक्कीसवीं सदी को एक नया रूप देते हैं। The sustainable development goals succeeded the M D G. जब इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को बाद में किसने ओवरटेक कर लिया? एम डी जी ने, मतलब उसको खत्म कर दिया गया। एम डी जी आ गई थी कब? दो हज़ार सोलह में। उसके आने पर ये गोल खत्म हो गए थे। फिर नए गोल किस रूप में आए? एम डी जी के रूप में आए, वही पढ़ेंगे अभी हम लोग, सॉरी एस डी जी के रूप में आए। All one ninety one United Nations member, United Nation के जो पूरे एक सौ इक्यानवे मेंबर्स थे, and at least twenty one international organisations, और कितनी कम से कम बाईस जो थी संस्थाएं थी जो इंटर, इंटरनेशनल लेवल पे हैं, कमिटेड टू हेल्प, उन्होंने पूरे कमिट किया, मतलब कहते हैं ना वादा किया, प्रॉमिस किया कि हेल्प करेंगे achieve the following millennium development goal, कि इस मिलेनियम डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में, पाने में हम आपकी हेल्प करेंगे। कब तक इसको पाना था? दो हज़ार पंद्रह तक। तो वो आठ गोल क्या है फटाफट देख लेते हैं। To eradicate extreme poverty and hunger, भुखमरी और गरीबी को मिटाना है। To achieve universal primary education, हर किसी को प्राइमरी एजुकेशन सबको मिलनी चाहिए। To promote gender equality and empowerment of women, है ना, जेंडर इक्वलिटी जो जो लड़का लड़की का भेदभाव है उसे खत्म करना है, और वुमेन एम्पावरमेंट है ना, औरतों को औरतों का सशक्तिकरण करना है। रिड्यूस चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट, बच्चों में जो डेथ हो रही है उसको कम करना है। टू इंप्रूव मैटरनल हेल्थ, मां की हेल्थ के ऊपर ज्यादा ध्यान देनी है। To combat H I V AIDS, malaria and other disease, ये वो डिजीज है जो कि काफी ज्यादा व्याप्त है, जिससे लोगों की मौतें ज्यादा होती हैं। To ensure environmental sustainability, environment का जो एनवायरमेंट है हमारा वो बिगड़े नहीं, ज्यादा पॉल्यूटेड ना हो, वो मेंटेन रहे, उसके लिए उसको सुनिश्चित करेंगे। To develop global partnership for development, है ना, एक ग्लोबल पार्टनर, सब लोग मिलजुल के काम करेंगे जिससे कि क्या हो सके, सबका डेवलपमेंट हो सके। तो ये आठ गोल थे किसके, जिसे हम मिलेनियम गोल कहते हैं। मिलेनियम गोल को बाद में किसने, sustainable development goals आ गए। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल खत्म हुए, फिर कौन से आ गए, sustainable development goal. Sustainable का मतलब होता है कोई चीज जो लगातार निरंतर एक समान चलती रहती है, उसे हम कहते हैं सस्टेनेबल। तो क्या कह रहा है, the sustainable development goal S D G और ग्लोबल गोल्स, इनको हम लोग किस, दूसरा नाम क्या है, global goals, are a collection of seventeen interlinked global goals. वो आठ थे, अब सत्रह हो गए, ठीक है। Design to be shared blueprint for peace and prosperity for people and the planet, ठीक है ना। ये क्यों गोल डिजाइन किए गए थे, ठीक है, ये किसका ब्लूप्रिंट था, पीस शांति के लिए, एंड प्रॉस्पेरिटी समृद्धि के लिए, for people and the planet, लोगों की समृद्धि और शांति के लिए, लोगों और प्लेनेट की समृद्धि और शांति के लिए इसको बनाया गया है ना। जाहिर सी बात है, पूरे देखो दुनिया में पॉल्यूशन और का हाहाकार सा मचा हुआ है, तो कौन कदम उठाएगा? हमारे जैसे लोग उठाएंगे। Now and into the future, अभी और भविष्य में, ठीक है ना, इस प्लेनेट की सुख और समृद्धि बनी रहे, शांति बनी रहे आज और भविष्य में, उसके लिए ये सेट किए गए। The S D G है ना, sustainable development goals were set up in two thousand fifteen, यानी दो हज़ार पंद्रह में मिलेनियम डेवलपमेंट गोल खत्म होता है तो इनको सेट किया जाता है by the United Nations General Assembly, ठीक है ना, U N G A, and are intended to be achieved by two thirty. और इसको मंशा रखी गई, इसकी इंटेंशन थी कि दो हज़ार तीस तक हम इसे है कि दो हज़ार तीस तक इसको हम पा लेंगे। They are included in a U N G A resolution. इसको हम लोगों ने U N G A का रिजोल्यूशन, हम लोग कहते हैं रिजोल्यूशन जो एक कसम खाते हैं, रिजोल्यूशन होता है ना कि हम एक कसम खाते हैं, सौगंध खाते हैं, तो U N G A का रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन इस टाइप सौगंध खाना कॉल्ड, और उसने इसको क्या नाम दिया, ट्वेंटी थर्टी एजेंडा कहा। क्या कहा? इसका एक और नाम पड़ा ट्वेंटी थर्टी एजेंडा, और what is colloquially known as agenda twenty thirty, और इसको एक और नाम से बुला देते हैं, जैसे ट्वेंटी थर्टी एजेंडा बोल लो या एजेंडा ट्वेंटी थर्टी के नाम से। ये सत्रह जो गोल थे वो इसके अंदर आ गए। The S D G were developed in the post two thousand fifteen development agenda as the future global development framework to succeed the millennium development goals which were ended in two thousand fifteen. तो वही कह रहा है कि इसको लाया गया दो हज़ार पंद्रह के लास्ट तक आते आते, क्योंकि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल का दो हज़ार पंद्रह तक का टाइम खत्म हो गया था, तो उसमें जो चीजें बच गई थी उसको और आगे तक ले जाने के लिए इसको यहाँ पर लाया गया। अब सत्रह गोल क्या है फटाफट देख लेते हैं। पॉवर्टी को खत्म करना, एंड पॉवर्टी, गरीबी in all its form everywhere, चाहे वो किसी भी रूप में गरीबी हो, पूरी दुनिया से उसे हमें खत्म करना है। एंड हंगर, भुखमरी को खत्म करना है। Achieve food security, food security मतलब हर किसी को खाना मिले, कोई भूखा ना रहे। एंड इंप्रूव न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन मिले, ऐसा नहीं खाना ही मिल रहा है, न्यूट्रिशियस फूड मिले। एंड प्रमोट सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर है कैसा रहे, सस्टेनेबल, लगातार, ऐसा नहीं है कि बाढ़ से सूखा पड़ रहा है, नहीं हो पा रही खेती, कभी हो जा रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। Ensure healthy life and promote well being for all at all age, सुनिश्चित करना है एक हेल्दी लाइफ, एक स्वस्थ जिंदगी, और प्रमोट करना है वेलबींग, है ना, एक तरह से हम कह सकते हैं अच्छा वेलबींग कह लो कि एक अच्छी हेल्थ कह लो, फॉर ऑल, सबके लिए, एट ऑल एज, हर एज पर। ठीक है, आगे आते हैं। अब क्या कह रहा है ये, फिर कह रहा है ensure inclusive and equitable quality education. Inclusive का मतलब हो गया यहाँ पे समावेशी, समावेशी का मतलब होता है कि सबके लिए बिना किसी भेदभाव के, ठीक है ना। Equitable and quality education and promote life long learning opportunity for all, और पूरी जिंदगी लाइफ लॉन्ग, यानी जब जब चाहे जो चाहे पढ़ना चाहता है तब उसको अपनी स्टडी कर सकता है। अचीव जेंडर इक्वालिटी, पीछे वाला आ गया, and empower all women and girls, है ना, जेंडर इक्वालिटी मैन वुमेन का भेदभाव नहीं होना चाहिए और सभी औरतों और गर्ल्स का empowerment. Ensure availability and sustainable management of water and sanitation, है ना, अवेलेबिलिटी ऑफ सस्टेनेबल मैनेजमेंट, यानी कि पानी, ऐसा नहीं कि पानी आने वाले टाइम पे खत्म हो जाए, उसका सस्टेनेबल मैनेजमेंट करना है, एक लिमिट में इस्तेमाल करना है, जितनी जरूरत है उतनी, उससे ज्यादा नहीं। Sustainable management of water and sanitation, साफ सफाई फॉर ऑल, सबके लिए, है ना। सेवंथ क्या है, ensure access to affordable, reliable, sustainable and modern energy for all, ठीक है ना, ऐसे सब लोग पा सकें अफोर्डेबल रेट पर, reliable, sustainable and modern energy. Modern energy क्या है, लाइट है, ठीक है ना, सबको मिल सके, ठीक है। लाइट मतलब और भी सारी चीजें हैं जो लाइट है और जो भी एनर्जी का रूप है वो सबको आराम से इजीली अफोर्डेबल रेट पे मिल सके। Promote sustain inclusive and sustainable economic growth, ठीक है। देखो इंक्लूसिव जब जब आया था तो समझ लेना सबके बिना किसी भेदभाव के, ठीक है ना। सस्टेनेबल मतलब निरंतर एक समान। Economic growth, full and productive employment, जहां पर इकोनॉमिक ग्रोथ ऐसी होगी जहां पर एम्प्लॉयमेंट की कमी नहीं होगी। And decent work for all, decent work है ना, सबके लिए अच्छा काम, जो जो काम करना चाहता है उसको वो काम मिले। Build resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrialization and foster innovation. तो यहां पे कह रहा है कि ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, प्रमोट करना है जिसमें बिना किसी भेदभाव के इंडस्ट्रियलाइजेशन हो और फॉस्टर इनोवेशन। इनोवेशन फॉस्टर मतलब किसी का पालन पोषण करना, इनोवेशन मतलब नए नए आइडियाज का पालन पोषण हो सके, भरण पोषण हो सके, जिससे कि इंसानों का उत्थान हो। Reduce inequality within and among countries. Inequalities, भेदभाव नहीं होना चाहिए इस कंट्री से उस कंट्री के बीच में, है ना, हमें वो खत्म करना है और ये चीज खत्म हो जाएगी तो लड़ाइयां खत्म हो जाएंगी। Make cities and human settlements inclusive, safe, resilient and sustainable. जो सिटीज हैं और जो ह्यूमन के सेटलमेंट्स है, जो रहन सहन है उनका, उसको सेफ रखना है, रेजिलिएंट मतलब एक तरह से आरामदायक और सस्टेनेबल एक समान होना चाहिए। Ensure sustainable consumption and production of pattern, production pattern, sustainable consumption and production pattern मतलब जो चीज कंज्यूम हो रही है, खाने पीने वाली है या जो भी हमारे हम लोग इस्तेमाल करने वाली चीजें हैं, कंजप्शन एंड प्रोडक्शन होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? सस्टेनेबल होना चाहिए। ये नहीं कि पेड़ काट दिए बहुत सारे, आज तो लकड़ी बहुत सारी है, फिर कुछ साल बाद खत्म हो जाए। हमें अपनी महत्वाकांक्षाएं नहीं, लालच के हिसाब से नहीं, अपनी जरूरतों के हिसाब से काम करना है। ये नहीं कि अंधाधुंध पेड़ की कटाई कर रहे। एक उदाहरण दे रहा हूँ पेड़ का मैं, कि पेड़ काट दिए बहुत सारे, तो हमारा कंजप्शन और प्रोडक्शन ये बराबर रहना चाहिए, सस्टेनेबल होना चाहिए, बहुत ज्यादा कोई चीज कम ज्यादा नहीं होनी चाहिए। Take urgent action to combat climate change and its impact. हमको तुरंत एक्शन लेना है जो ये क्लाइमेट में चेंजेस हो रहे हैं ना, वातावरण में जो चेंजेस हो रहे हैं, अदरवाइज इंसानी जो प्रजाति है खतरे में पड़ जाएगी। कंजर्व, बचाओ और सस्टेनेबली यूज the ocean, उस समुद्र को बचाओ और उसका इस्तेमाल जो करना है वो सस्टेनेबल करना है। देखो सस्टेनेबल का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लो उदाहरण के तौर पर देता बताता हूं मैं, आ, किसी घर में चार बच्चे हैं और माँ बाप छह लोग हैं, है ना। अब सपोज अनाज क्या है या रोटियां मान लो उनके पास खाने के लिए मान लो पांच, कितने लोग हैं, चार दो छह लोग हैं, और खाने के लिए कितनी रोटियां हैं, बारह रोटियां हैं।
तो अब वो लोग क्या कर सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं एक ही बार में दो दो रोटी खा ली, खत्म। अब आज उनके पास बारह ही रोटियां थी, या वो एक काम ये कर सकते थे, सवेरे जो बहुत तेज भूख लगी थी तो एक एक रोटी खा लेते और एक एक रोटी अपनी बचा लेते। अब जब शाम को भूख लगेगी तब खा लेंगे, कल तक की जुगाड़ हो जाएगी। तो ये था सस्टेनेबल कि हमें जितनी जरूरत थी हमें भूख मार दी हमने, भूख खत्म, फिर बाकी भूख शाम के लिए। तो that is called sustainable. उदाहरण दे रहा हूं ये मैं, ठीक है ना, कि हमें जितनी जरूरत है उतना ही करें, ये नहीं कि बस ठूसे जा रहे हैं, यानी कि एक्स्ट्रा काम नहीं करना है, यानी कि एक्स्ट्रा हमें वातावरण से छेड़छाड़ नहीं करनी है। तो हमें कंजर्व बचाना है और sustainable use of ocean, seas and marine resources. समुद्री का जो, समुद्रों से जो हमें रिसोर्सेज मिल रहे हैं उनमें हमें अंधाधुंध उसको लालच के लिए बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। Protect, restore and promote sustainable use of terrestrial ecosystem. अब यहां जंगलों की बात कर ली, ठीक है ना, टेरेस्ट्रियल मतलब जमीनी। Sustainable manage forest, combat desertification, जो डेजर्ट मतलब जो मरुस्थल बनता जा रहा है, and halt the reverse land degradation and halt biodiversity loss. और हमको किसी हाल्ट मतलब रोकना है बायोडाइवर्सिटी लॉस को, है ना, जो बायोडाइवर्सिटी लॉस होते चली जा रही है, जीव जंतु कुछ लोग विलुप्त होते चले जा रहे हैं, इन सब चीजों को रोकना है हमको। Promote peaceful and inclusive society, inclusive मतलब बिना भेदभाव वाली society for sustainable development. Provide access to justice for all, हमें सबको एसेस मतलब सब लोग आ, क्या हो, सब लोग सक्षम हो या सब लोग पा सकें, जस्टिस पा सकें, ए, एक समान जस्टिस, मतलब यही नहीं भेदभाव वाली जस्टिस हो कि कोई अमीर है तो उसको आ, गलत काम कर रहा है तब भी उससे कुछ नहीं बोला जा रहा, गरीब है तो उसे बोला जा रहा है। तो ऐसे justice for all and build effective, accountable and inclusive institution at all level. जो भी संस्थाएं हैं हमारी वो सब कैसी होनी चाहिए, जिम्मेदारी वाली होनी चाहिए, ठीक है, बिना भेदभाव वाली होनी चाहिए, जस्टिस फॉर ऑल होना चाहिए। Strengthen the means of implementation and revitalize the global partnership for sustainable development. Global partnership, यहां सीधे सा मतलब क्या हो गया, एक देश को दूसरे देश के साथ मिलकर के काम करके चलना है, जिससे क्या हो सके, मजबूती हो सके, इंप्लीमेंटेशन एंड रिवाइटलाइज, है ना, एक दूसरे को हम लोग क्या कर सके, आ, मजबूत रख सके और जो हमारे गोल है उनको हम इंप्लीमेंट कर सकें, चीजें रिवाइटलाइज हो सके। रिवाइटलाइज का मतलब होता है पुनः जीवित होना एक तरह से। तो जब हम लोग ग्लोबल पार्टनरशिप करके चलेंगे, एक दूसरे से मिलकर चलेंगे, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमारा होता रहेगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट मतलब क्या हो गया, ऐसा डेवलपमेंट जो एक समान है, ये नहीं कभी बहुत ज्यादा कभी बहुत कम, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये सत्रह गोल थे। तो कहीं ना कहीं जो यहाँ पे स्टार्टिंग में हमने देखा भी, इस सत्रह गोल का मकसद क्या था, यहाँ पर क्या था सत्रह गोल का मकसद, ठीक है, प्लेनेट के लिए था, है ना।
किसके लिए था? प्लेनेट के लिए था, कि जो पूरी shape peace and prosperity for people and planet, तो उसी के हिसाब से पूरे के पूरे ये सत्रह गोल डिसाइड किए गए हैं, ठीक है। अब ये तो जो दोनों गोल्स थे हमने पढ़े ऊपर वाले, ठीक है, मिलेनियम और एस डी जी, ये थे अपने पूरी इंसानी इंसानों को लेकर के थे सारी बातें, ठीक है, कि इस कुदरत, दुनिया और इंसान, इसमें सब लोग शामिल थे। अब आते हैं हम लोग एफ I P development goal. ये जो एफ I P है ये वर्क करती है किसके लिए? फार्मासिस्ट के लिए, यानी कि हम लोगों के लिए। तो ये इसके जो गोल हैं वो फार्मासिस्ट के इर्द गिर्द घूमेंगे, ध्यान रखना। एफ I P के गोल हैं वो फार्मासिस्ट के इर्द गिर्द घूमेंगे। ऊपर वाले दोनों गोल थे वो पूरी पूरी इंसानियत को लेकर के थे, ये फार्मासिस्ट को लेकर के हैं। तो देखो कुछ बच्चों को कंफ्यूजन रहती है, इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन नाम है F I P, but actual में से पढ़ा कैसे जाता है, जो दूसरी अपनी लैटिन लैंग्वेज है, that is federation international pharmaceutic, है ना, इसको पढ़ने का तरीका होता है ना अलग अलग भाषा में, तो इसको ऐसे पढ़ा जाता था पहले फेडरेशन इंटरनेशनल फार्मास्यूटिक, तो एफ I P में नाम पड़ गया, बट इंग्लिश में क्या है हमारे पास, international pharmaceutical federation F I P, ठीक है ना। तो नाम से कंफ्यूज मत होना, इसको abbreviated as F I P is an international federation of national organisation that represent pharmacist. ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है? Pharmacist and pharmaceutical scientist. वो साइंटिस्ट, फार्मास्यूटिकल मतलब तो पता है ना फार्मास्यूटिकल क्या होता है, जो दवाइयों से रिलेटेड साइंटिस्ट होते हैं, यानी दवाइयों के रिलेटेड चीजों पर काम करते हैं, उनको हम लोग फार्मास्यूटिकल साइंटिस्ट बोल देते हैं। तो एफ I P किसके लिए काम करती है, किसको रिप्रेजेंट करती है? फार्मासिस्ट को रिप्रेजेंट करेगी और फार्मास्यूटिकल साइंटिस्ट, इन दो चीजों को रिप्रेजेंट करती है कौन? F I P. It was founded in nineteen twelve. कब इसका वो हुआ, फाउंड हुई, कब इसको बनाया गया? उन्नीस सौ बारह में। And is based in Netherland में है, हॉग नाम की जगह पर इसका जो मेन हेडक्वार्टर है वहां पर है। The International Pharmaceutical Federation F I P is the global federation. एक अच्छा, फेडरेशन और एसोसिएशन, बच्चा कुछ कंफ्यूज रहता है, बता दूं मैं, ठीक है ना। जो फेडरेशन है ये होता है, इसको बोले तो संघ, जैसे हिंदी में बोले मैं, है ना। और जो एसोसिएशंस होते हैं, ये टर्म आएंगे अभी इसके अंदर, वो होते हैं संगठन, है ना। तो जो संघ है एक बड़ी चीज होती है, संगठन छोटे छोटे संगठन होते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए federation, global federation of national associations of pharmacist, ये एक संघ है कई सारे फार्मासिस्ट संगठन का। अब बात क्लियर हुई, ठीक है ना। It is a global federation of national association of pharmacist and pharmaceutical scientist, है ना। फार्मासिस्ट और फार्मास्यूटिकल साइंटिस्ट के अलग अलग कंट्री के जो संगठन है उनसे मिल करके एक बहुत बड़ा संघ बन गया अपना F I P.
It gathers one twenty seven member organization and represent three million practitioners and scientists around the world. इसके अंदर एक सौ सत्ताईस मेंबर हैं, ठीक है ना, और लगभग थ्री मिलियन तीस लाख प्रैक्टिशनर और साइंटिस्ट से जुड़े हुए हैं। It is a non governmental organisational, ये एन जी ओ है, गवर्नमेंटल नहीं है ये। In official relation with the World Health Organization, और ये अपना रिश्ता किससे रखती है, डब्ल्यू एच ओ से रखती है, उसके साथ मिलकर के काम करती है। The mission of F I P is to improve global health by, इसका भी मिशन क्या है, ग्लोबल हेल्थ को ही इंप्रूव करना, जैसे कि अपना डब्ल्यू एच ओ का था, ठीक है ना। ऊपर जो पढ़े उसमें क्या था, पॉवर्टी हटाना, गरीबी हटानी, हेल्थ को अच्छा करना है। इसका काम भी है, क्या चाहती है एफ I P, health अच्छी हो, लेकिन बाय एडवांसिंग फार्मेसी प्रैक्टिस, ये चाहती है जितनी अच्छी फार्मेसी प्रैक्टिस हो जाएगी, जितने अच्छे फार्मासिस्ट होंगे, उतनी अच्छी लोगों की हेल्थ हो जाएगी, ये इसका मानना है। And enable better discovery, development, access and safe use of appropriate cost effective quality medicine world wide. Obviously बात है, दवाइयों का सारा ज्ञान फार्मासिस्ट के पास है, ठीक है ना। जितनी अच्छी डिस्कवरी होगी दवाइयों का, डेवलपमेंट होगा, access to safe use of safe use and appropriate cost effective, safe, appropriate और कॉस्ट इफेक्टिव, यानी सस्ती दवाइयां और क्वालिटी मेडिसिन जब प्रोवाइड कौन करवा सकता है, फार्मासिस्ट करवा सकता है गरीबों के लिए, है ना। तो उसको पूरा ज्ञान है। तो ये चाहता है कि हेल्थ अच्छी हो, लेकिन फार्मासिस्ट के द्वारा। ऑब्वियसली बात है, फार्मासिस्ट का तो पास राइट है ना दवाइयों का, तो ऑब्वियसली बात है कौन, तो ये दवाइयों की हेल्प से जो हेल्थ अच्छी होने वाली है उसके लिए ये क्या कर रहा है, आ, चाहता है, but with the help of pharmacist. Clear हो गया एफ I P, bar bar repeat इसलिए किया है ताकि चीजें क्लियर हो। अब इसके ना इक्कीस गोल हैं, ठीक है। अब जो इक्कीस गोल हैं उसको जरा ध्यान से देखते हैं हम लोग। पहली चीज, तुम लोग पहला काम क्या करोगे, जैसे एक दो तीन चार इस तरीके से, मान लो पांच नंबर में क्वेश्चन आता है तो इक्कीस में से पांच पॉइंट तुम लोग याद कर लोगे जो तुम्हें अच्छे लगे। क्वालिटी एश्योरेंस, ठीक है, एकेडमिक, मान लो तुम्हें छोटे छोटे तुम लोग याद करने हैं, एकेडमिक कैपेसिटी, क्वालिटी एश्योरेंस, ठीक है, कॉम्पिटेंसी डेवलपमेंट, लीडरशिप डेवलपमेंट, कितने हो गए चार, ठीक है, पांच। इस तरीके से तुम दस पहले याद कर लोगे, हेडिंग हेडिंग, अंदर मत जाना एकदम अभी। जब दस हेडिंग याद हो जाएं तो अब उस हेडिंग के अंदर अब पढ़ना स्टार्ट करना, अच्छा एकेडमिक कैपेसिटी है उसमें ये चीजें हैं करके, क्योंकि पूरे इक्कीस गोल तुमको याद कर पाना मुश्किल पड़ेंगे। तो कोई भी हमको पढ़ने सारे हैं कि हाँ ये गोल होते हैं, क्योंकि क्वेश्चन कई बार ऑब्जेक्टिव में फंस सकता है, ठीक है। तो अब जैसे एकेडमिक कैपेसिटी क्या कह रहा है, अब एकेडमिक का मतलब क्या हमें पता है, पढ़ाई का लेवल हमें ऐसा करना है कि सारा का सारा ज्ञान एक फार्मासिस्ट के पास होना चाहिए। तो वही कह रहा है, develop new and innovative ways to attract young pharmacist. हमें नए नए तरीके खोजने हैं जिससे कि यंग फार्मासिस्ट अट्रैक्ट हो into all areas of pharmaceutical practice and science, ठीक है ना। फार्मास्यूटिकल प्रैक्टिस के जितने भी एरिया है और साइंस है, फार्मासिस्ट वहां जाए, अपना इंटरेस्ट दिखाए, ऐसा नहीं कि बस पढ़ लिया उसके बाद अपना कुछ और काम करने लग गए, ठीक है ना।
Capacity building should include the ability to meet capacity, academic capacity. Capacity कुछ इस तरह से बिल्ड की जानी चाहिए कि वो मिनिमम नेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर सके, ताकि सुनिश्चित हो सके access to quality education for all students, है ना। कुछ इस हिसाब से कैपेसिटी बिल्डिंग करनी पड़ेगी कि जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है स्टैंडर्ड्स का वो फॉलो हो, पूरा हो, है ना, मीट हो जाए, जिससे कि एक अच्छी एजुकेशन क्या हो जाए, सुनिश्चित हो जाए। जब एक अच्छी एजुकेशन मिलेगी तभी ना फार्मासिस्ट को पूरा ज्ञान होगा। अर्ली कैरियर ट्रेनिंग स्ट्रेटजी, तो यहाँ पे सारी बातें किसके लिए की गई हैं, इसका कहना है फार्मासिस्ट को अच्छे कर दो, हेल्थ अपने आप अच्छी हो जाएगी। बात समझना इस चीज को। अर्ली कैरियर ट्रेनिंग स्ट्रेटजी, अब ये स्ट्रेटजी वगैरह इंसानों के लिए थोड़ी ना है, फार्मासिस्ट वालों के लिए, ठीक है। Education and training of graduate and post graduate students, और उनके लिए ट्रेनिंग के प्रोग्राम होने चाहिए। And early career pharmaceutical scientist to advance their skills, ये ट्रेनिंग प्रोग्राम होने चाहिए जिससे कि अपने स्किल्स को, अपने जो उनके क्षमता है उसको एडवांस कर सके, एडवांस लेवल पर जा सके। जब तक ट्रेनिंग नहीं होगी, एग्जैक्ट चीजें समझ में नहीं आएंगी, प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा। Quality assurance, ensure the quality and effectiveness of pharmaceutical science, ठीक है ना, फार्मास्यूटिकल साइंस की क्वालिटी को इफेक्टिवनेस बनाना है बाय एश्योरिंग the education. कैसे अच्छा होगा? बाय एश्योरिंग, एश्योरिंग मतलब आश्वासन देना है कि education, training and performance and professional development होना चाहिए। Standards that develop a workforce, workforce मतलब काम करने वाले लोग, तो हम यहां वर्कफोर्स से समझा करेंगे अब से फार्मासिस्ट, ठीक है। वर्कफोर्स मतलब कौन हो गए? फार्मासिस्ट, ठीक है। Fit to deliver those service, तो बात समझ में आई, क्वालिटी एश्योरेंस। अब भाई क्वालिटी कब दे पाएगा एक फार्मासिस्ट? जब उसके पास एजुकेशन, ट्रेनिंग, परफॉर्मेंस और प्रोफेशनल डेवलपमेंट उसका प्रॉपर होगा, स्टैंडर्ड के हिसाब से होगा, तो एक ऐसा वर्कफोर्स, एक ऐसा फार्मासिस्ट डेवलप होगा fit to deliver those service. अब वो उन सर्विस को जो उसको देनी है आगे जाकर के वो प्रॉपर दे पाएगा। एडवांस एंड स्पेशलिस्ट डेवलपमेंट, है ना, एडवांस और स्पेशलिस्ट, स्पेशलिस्ट हो गया किसी चीज में। इंश्योर कंपिटेंसी एंड कैपेबिलिटी, है ना, क्षमता और आ, आ, से कहते हो इसको दोनों देखो क्षमता क्षमता लग रहा है, स्किल्स, हम कहते हैं स्किल्स, जो उसके काम करने का जो उसका वो होता है उसको कहते हैं स्किल्स। स्किल और क्षमता, कैपेबल होना चाहिए वो of an advance and expert pharmacist in all sectors. Ensure करें competency and capability of an advance and expert pharmacist, ठीक है ना, for greater optimization of complex pharmaceutical patient care. तो यहां पर क्या होना है, सुनिश्चित करना है कि कंपिटेंसी एंड कैपेबिलिटी, एक जो फार्मासिस्ट है एडवांस एंड एक्सपर्ट फार्मासिस्ट, जो फार्मासिस्ट है वो एक्सपर्ट हो, एडवांस हो, ठीक है, अपने सभी सेक्टर में, for greater optimization and complex pharmaceutical patient care, जिससे कि अपनी जो उसे कह लो कि सेवा है जो अपनी, या जो अपना जो वो दे रहा है पेशेंट को, अपनी जो एक तरह से उसने सीखा है जिस हिसाब से पेशेंट का केयर करेगा वो बेस्ट केयर करे, और अगर कोई कॉम्प्लेक्स फार्मास्यूटिकल केयर है तो उसमें वो उसको अच्छे से ध्यान रख सके पेशेंट का, ठीक है ना। कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स जटिल फार्मास्यूटिकल पेशेंट केयर, कई कुछ पेशेंट तो सिंपल होते हैं, कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनमें उनका बड़ा ही ध्यान रखना पड़ता है, तो वो चीज पता होनी चाहिए उनको। Competency development, use evidence based competency. Evidence मतलब साक्ष्य बेस्ड, जो पुरानी घटनाएं घटी होती हैं उसके आधार पर पढ़ाई होनी चाहिए कि हाँ ऐसा हुआ था तो किसी ने ऐसा इस्तेमाल किया था, पेशेंट के साथ ये दिक्कत थी तो किसी फार्मासिस्ट ने ये तरीका अपनाया था। तो evidence based competency framework that support the development of practitioner. अब इससे क्या होगा, जो प्रैक्टिशनर होते हैं यानी कि हम लोग फार्मासिस्ट हैं, उनको क्या सपोर्ट मिलता है, अच्छा ये कंडीशन थी तो एक फार्मासिस्ट ने ऐसा किया था तो वो पेशेंट को काफी हेल्प हुई थी, ठीक है। तो डिलीवर स्पेसिफिक प्रोफेशनल सर्विस, जिससे कि वो अपनी प्रोफेशनल सर्विस को दे पाए। सच एज प्रोफेशनल सर्विस कौन कौन सी है, जैसे कि मेडिसिन यूज रिव्यू, मेडिसिन को रिव्यू करना यूज को, ठीक है ना। कैसे रिव्यू का मतलब है मेडिसिन दी जा रही है उसको बार बार देखना, पेशेंट आके दिखाएगा कि हाँ मैंने ऐसे ली ऐसे ली, तो उसका रिव्यू करेगा कि क्या क्या है क्या क्या नहीं है, क्या दिक्कतें हैं। एडहेरेंस ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है ना, कि पेशेंट दवाइयों को टाइम से और उसी उसी तरीके से ले, ये नहीं कि दिन में खानी है चार बार ले रहा है दो बार, ऐसा नहीं। Compounding, prescribing, vaccinating, managing communicable and non communicable disease, यही सब तो सर्विस देगा वो, है ना। तो ये सब देने के लिए क्या होना चाहिए, एविडेंस बेस्ड कॉम्पिटेंस, यानी कि उसको पिछले जो प्रूफ बेस्ड होता है उसके आधार पर उसकी शिक्षा होनी चाहिए। Leadership development, creation of program and strategies for development of leadership skill, उसके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी भी होनी चाहिए, क्योंकि उसे बहुत से लोगों को डील करना है ना। अब दस पेशेंट है उनको डील करना है तो उसको ऐसी चीजें आनी चाहिए कि पेशेंट उसकी बात को माने। अब वो फार्मासिस्ट है, वो कह रहा है ऐसा करो, पेशेंट कह रहा है अरे हम नहीं सुन रहे तुम्हारी बात, ठीक है। तो उसके अंदर ये बात होनी चाहिए कि क्या हो सकता है, लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए। तो creation of program and strategies for the development of leadership skills to support pharmacist and pharmaceutical scientist through their career, जिससे कि उसके पूरे कैरियर में उसका क्या हो सके, सपोर्ट हो सके। ये सब काम कौन करने के लिए कह रहा है, F I P. Advancing integrated service, जो सर्विसेज हैं वो एडवांस और इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड मतलब एक दूसरे से मिल मिलजुल कर, है ना। मान लो दवाइयों का काम, पैथोलॉजी, मशीनरी है, कोई एक्सरे है या वो है, तो एक मिला जुला इंटीग्रेटेड सर्विस होनी चाहिए। अब patient centred and integrated health service, ठीक है, जो उसका काम है वो पेशेंट सेंटर्ड होना चाहिए, और integrated service foundation for workforce development. Workforce मतलब जो लोग काम कर रहे हैं फार्मासिस्ट के डेवलपमेंट के लिए क्या होना चाहिए, जो उनका एक तरह से कह लो कि जो वर्कफोर्स है जो काम कर रहे हैं वो patient centred and integrated health service के आधार पर होना चाहिए। मतलब उसको सभी सर्विस को आपस में मिला जुला करके एक तरह शिक्षा दी जानी चाहिए, या शिक्षित उसको ऐसा होना चाहिए कि उसको सारी चीजों का थोड़ा बहुत ज्ञान होना चाहिए।
Working with other, develop education and training strategies and program to ensure collaboration within the pharmaceutical workforce, है ना, मतलब एक साथ collaborating within the pharmaceutical workforce. एक इंसान है, चार लोग और भी काम कर रहे हैं, तो साथ में मिलकर काम करना आना चाहिए। And training on medicine for other health care professional, और साथ साथ में जो अदर हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, है ना, नर्सेस है, लैब टेक्नीशियंस हैं, वो सब है, तो उन लोगों के साथ, है ना, वर्किंग विद अदर, ये चीज भी होनी चाहिए। ये चीज नहीं होगी तो क्या होगी, अव्यवस्था फैल जाएगी जहां पर ये सब लोग मिलकर काम कर रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसको दी जा रही है, एफ I P सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दे रहा है कि फार्मासिस्ट को, कि वो ये सब काम करेगा, ठीक है ना। कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट स्ट्रेटजीज, ठीक है ना, प्रोफेशनल डेवलपमेंट, प्रोफेशनल मतलब समझते हो ना, एक होता है कि ऐसे ही काम करना, एक होता है प्रोफेशनल तरीके से काम करना। Development of program to support professional development, ऐसे प्रोग्राम को डेवलप करना जो सपोर्ट करे professional development across all settings of practice, जहां कहीं पे भी वो काम कर रहा है, ठीक है, ऑल सेटिंग प्रैक्टिस में, यानी कि जहां कहीं भी वो काम कर रहा है, एक क्लिनिक में, एक हॉस्पिटल में, ठीक है, कहीं पे भी हो। And all stages of pharmacist career, और वो किसी भी स्टेज पर हो, ऐसे प्रोग्राम का डेवलप होना चाहिए कि वो प्रोफेशनली क्या करे, काम करे, और उसके अंदर प्रोफेशनल डेवलपमेंट होना चाहिए उसके अंदर। Equity and equality, develop and implement strategy to address the equal accessibility of patient. ऐसे चीजों को डेवलप करना है, इंप्लीमेंट करना है रणनीतियों को, जिससे कि क्या कर सके वो, कोशिश ये करे कि पेशेंट जो है वो क्या कर सके, सारे पेशेंट कोई भी हो, है ना, male female, poor rich poor, कोई भी हो, इक्वली एसेस कर पाए। इक्वल हर कोई एक जगह पर जहां पे उसे फार्मासिस्ट अपनी सेवा दे रहा है, ठीक है ना, सर्विस दे रहा है, वहां पे हर कोई आराम से आ सके। And population to service including access to medicine and medicine information, pharmaceutical workforce and medicine expertise, disease prevention, मतलब ये सारी वो चीजें आ गई हैं जो सर्विस वाली बातें हैं, public health service and digital health service. तो यहाँ पे सीधी सी बात है, इक्विटी एंड इक्वालिटी, हमें कुछ ऐसा रणनीति करनी है कि equal accessibility of patient and population, patient और पॉपुलेशन जो है इक्वली उस जगह को जाएं और एसेस कर पाए। Then are the impact and outcome, gather continuous data to monitor the performance of the pharmaceutical workforce. जो लोग काम कर रहे हैं ना, उनका लगातार डाटा मिलता रहना चाहिए कि काम करते वक्त उससे क्या पता चलता है, काम करते वक्त क्या क्या दिक्कतें आई, किस टाइप का पेशेंट आया तो क्या प्रॉब्लम फेस हुई, काम हुआ तो क्यों नहीं हुआ, ये सारी चीजें जब डाटा इकट्ठा हो जाता है तो उससे क्या होता है, अगली रणनीति या नेक्स्ट टाइम जो कुछ चीजें होती हैं तो उससे समझ में आता है कि किन किन चीजों से प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके ऊपर एक क्या बनता है, रणनीति बनती है। जो एक्सपर्ट लोग होते हैं वो बैठ करके कुछ रणनीति बनाते हैं। फार्मेसी इंटेलिजेंस है ना, जैसे कि अपना रॉ होता है वैसे फार्मेसी इंटेलिजेंस है, ठीक है। इसमें क्या है, डेवलप मॉनिटरिंग सिस्टम, मॉनिटर करना है, सबका देखना है। टू आइडेंटिफाई वर्कफोर्स ट्रेंड, वो देखना है कि आखिरकार ट्रेंड क्या चल रहा है वर्कफोर्स, यानी जो लोग काम कर रहे हैं उनके बीच में क्या ट्रेंड चल रहा है। To enable decision making and deployment, जिससे कि डिसीजन मेकिंग ले सकें और deployment and supply of pharmaceutical workforce, कि कहां पर कितने लोगों की कैसी जरूरत है, कहीं पे कम है, कहीं पे मान लो लगा रखे हैं चार लोग, वहां एक ही की जरूरत है, तो एक मॉनिटरिंग होनी चाहिए, ठीक है ना, जिससे कि हमको वर्कफोर्स का ट्रेंड पता चल सके, कहां पे ज्यादा फार्मासिस्ट की जरूरत पड़ती है, कहां कम पड़ती है। इस तरीके से हम उसके ऊपर क्या कर पाएंगे, नजर रख पाएंगे। पॉलिसी डेवलपमेंट, पॉलिसी तो समझते ही हो, develop and implement of policy and regulation through appropriate statutory and regulatory reform that respond to patient and societal need. हमें ऐसी रेगुलेटरी और पॉलिसी बनानी चाहिए जो रिस्पॉन्ड करेगी पेशेंट और सोशल नीड्स को, and extend the scope of pharmacy practice accordingly, और उसी हिसाब से फार्मेसी प्रैक्टिस का क्या होगा, एक्सपेंशन होगा। Medicine expertise, ensure academic capacity, हमें एकेडमिक कैपेसिटी ऐसी रखनी है टू डिलीवर एजुकेशन की वो ऐसी एजुकेशन दे और training they to enhance medicine expertise in initial education, ठीक है ना, कि जो स्टूडेंट है, जो फार्मासिस्ट है, वो इनिशियल एजुकेशन में ही क्या हो जाए, मेडिसिन से एकदम एक्सपर्ट हो जाए। People centre care, develop competency framework across all stages of workforce. Workforce मतलब काम करने की जो मर्जी स्टेज हो, उस स्टेज पे हमको ऐसी कॉम्पिटेंसी डेवलप करनी है, ठीक है, कि वो पीपल सेंटर्ड केयर रहे, मतलब कि मेन मकसद उसका लोगों का ध्यान रखना हो, ठीक है। Communicable disease, education and training infrastructure in place to develop a workforce prepared to deliver quality service around the communicable and vector borne disease, ठीक है। तो कह रहा है कि ऐसा हमें इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है कि वो लोग क्या सके, एक क्वालिटी सर्विस दे पाए communicable and vector borne disease. Vector borne मतलब जैसे मलेरिया वगैरह होता है अपना, ठीक है, जब ऐसी डिजीज फैलती है तो वहां पर वो लोग क्या रहे, पहले से प्रिपेयर रहें और ऐसी सर्विस दे पाए। एंटी माइक्रोबियल स्टीवर्डशिप, स्टीवर्डशिप का मतलब हो गया सुपरविजन, सुपरवाइज करना, ठीक है, सुपरविजन मतलब निगरानी, ठीक है, यानी कह रहा है develop a strategy and system to deliver quality service, एक quality service for anti microbial stewardship. आजकल एंटी माइक्रोबियल एंटी माइक्रोबियल जो वो है अपने ड्रग्स है, उनका इस्तेमाल जो है धड़ल्ले से हो रहा है, तो उसको क्या सुपरवाइज करना है कि कब किस केस में कैसी देनी है, ऐसी देते रहोगे तो क्या है आ, वो डेवलप हो जाएगा, रेजिस्टेंट डेवलप हो जाएगा, फिर उससे क्या बीमारी जल्दी ठीक नहीं होगी। तो एंटी माइक्रो माइक्रोबियल के ऊपर नजर रख सके, ऐसी इनको क्या देनी चाहिए, स्ट्रेटजी तैयार करनी है हमको। Access to medicine and devices and services, access to medicine devices and services, जो मेडिसिन डिवाइसेस हैं और सर्विसेज उसके लिए एक्सेस वहां तक इजीली जा सके। To develop a system optimize access to effective medicine And pharmaceutical care service through appropriate supply chain, ठीक है ना। तो क्या रहा है, हमें एक ऐसा सिस्टम डेवलप करना है जो ऑप्टिमाइज, ऑप्टिमाइज मतलब एकदम परफेक्ट हो, जहां पर access to effective medicine, effective medicine के लिए इजीली पहुंच हो, एंड फार्मास्यूटिकल केयर वहां पे भी इजीली पहुंच सके care service through appropriate supply chain. अब सप्लाई किसके थ्रू पहुंचेगा, जो सप्लाई चेन होती है, जैसे कि quality standard, self care, prevention service and affordability and fair pricing policy. तो ये सब चीजें जब डिसाइड होंगी, ठीक है, इन सब चीजों के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, effective medicine and pharmaceutical care service वहां पर, वहां तक इनकी पहुंच क्या हो जाएगी, आसान हो जाएगी। Patient safety, workforce and education strategy link to patient safety. तो क्या कह रहा है, जो वर्कफोर्स और एजुकेशन स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो किससे जुड़ी हुई होनी चाहिए, पेशेंट सेफ्टी, सेफ्टी से। पेशेंट की सेफ्टी ही मेन उद्देश्य होना चाहिए, ठीक है। And reducing medication related harm in practice, और ऐसा होना चाहिए कि मेडिकेशन से रिलेटेड जो नुकसान होते हैं वो कम होने चाहिए, ठीक है। डिजिटल हेल्थ, डिजिटल हेल्थ का मतलब क्या है, develop courses, training material and experimental experi experiential learning opportunities in initial education, early career training to prepare digitally literate workforce। ये है मेन लाइन इसकी। हमें कुछ ऐसा करना है कि स्टार्टिंग शुरुआत से ही डिजिटल, भाई क्योंकि आजकल हर एक चीज क्या होगी, कंप्यूटराइज। पेशेंट आया उसका सारा डाटा, कोई जो उसका पूरा डाटा चला, मेडिसिन कौन सी चली, कब चली, क्या खानी, पूरा सब कुछ कैसा है, कंप्यूटराइज है। तो हमको उसे लिटरेट होना चाहिए, डिजिटली लिटरेट होना चाहिए। Provide opportunity for continuous education and development to ensure, ऐसी अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए कि लगातार उसको एजुकेशन मिल सके। मान लो वो अपना कोर्स करके बाहर आ गया, कहीं और पे वर्क कर रहा है, उस समय भी अगर कोई नई चीज आ रही है तो उसका एजुकेशन हो सके, मिल सके। Development to ensure the workforce remain up to date, जिससे कि क्या रह सके वो अप टू डेट। अच्छा ये कैसे हो सकता है, तुम लोगों को पता होगा टाइम टाइम पर जो लोग काम करते रहते हैं, कुछ नई चीज आती है तो उनकी ट्रेनिंग चलती रहती है बीच बीच में, तो उस तरीके से ये सब होती हैं चीजें। And digital health changes and innovation, ठीक है ना, जो जो इनोवेशंस आ रहे हैं उनसे उनको अप टू डेट रखना है हमको। And the last one is sustainability in pharmacy, यानी कि फार्मेसी में क्या रहे, सस्टेनेबिलिटी, एक तार निरंतरता रहे। To develop strategies and system that utilize the workforce to enhance sustainable pharmacy and service. हमें ऐसी स्ट्रेटजी और सिस्टम को तैयार करना है कि यूटिलाइज कर सके फार्मासिस्ट का to enhance sustainable pharmacy and service की एक लगातार निरंतर, ये नहीं कि फार्मासिस्ट की सर्विस कम ज्यादा हो रही है, डावाडोल हो रही है, एक लगातार निरंतर सर्विस हमको फार्मासिस्ट की मिलती रहनी चाहिए लोगों को सोसाइटी में, ठीक है ना। That is called sustainable in pharmacy. तो ये हमारे एफ I P के इक्कीस गोल थे। मैं फिर एक चीज कहूंगा, ये लाइन याद ना हो तो digital health, है ना, पेशेंट सेफ्टी, जो जो आसान आसान है, एंटीमाइक्रोबियल स्टीवर्डशिप, जो कम्युनिकेबल डिजीज, जो जो आसान आसान है वो हेडिंग तुम लोग क्या कर लोगे, अच्छे से याद कर लोगे। उसके अंदर के मैटर को फिर बाद में धीरे, क्योंकि ये लैंग्वेज एक्चुअली जो है, ये लैंग्वेज तुम लोग कहोगे सर टफ है थोड़ी सी, यस ये बिल्कुल टफ है। टफ इसलिए है क्योंकि ये लैंग्वेज वही लैंग्वेज है जो कि उस एफ I P के गोल में लिखी हुई थी, ठीक है ना। तो बहुत ज्यादा अंदर नहीं जाना हमें, कोशिश ये करना कि पहले हेडिंग याद हो जाए। वो ज्यादातर गोल पूछता है, उसका एक्सप्लेनेशन नहीं आता है, तब भी मैंने क्या किया है, एक एक लाइन में इसका एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश कर रखी है, ठीक है। तो ये एफ I P के गोल हो गए। अब हम लोग देख लेते हैं अपने mind nurture के गोल, है ना, जो हमारा एप्लीकेशन है, हमारा ऐप है mind nurture, उसका क्या क्या गोल है, उसमें आपको क्या क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं, आओ फटाफट उसको हम लोग देख लेते हैं। तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एम सी क्यू और फिल इन the blanks, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एम सी क्यू और फिल इन the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं, two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एम सी क्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, M C Q questions, M C Q questions की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एम सी क्यू क्वेश्चन। अब देखो, समस्या क्या है, ये एम सी क्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन the blanks के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only forty percent marks चाहिए, सबको पता है, सौ में से सबको कितना चाहिए, चालीस नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर वन किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर टू खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number one plus chapter number two का, फिर चैप्टर थ्री मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा one plus two plus three, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा one plus two plus three, मान लो तेरह चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन पचानवे परसेंट उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है ट्वेंटी थर्टी परसेंट तैयारी करके भी, तो चालीस परसेंट यानी कि चालीस नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एम सी क्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एम सी क्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.